Hello friends, welcome to seekhsha। तो कैसे हैं आप सब? आई होप सभी लोग अच्छे होंगे। और हमारी series one concept a day, इसके बारे में आप लोग अभी तक सब जान ही चुके हैं। जो लोग नए जुड़ रहे हैं, इसमें सीरीज़ में बेसिकली we discuss a concept जो आपका current affairs में रहता है, ठीक है। जनरली हम कंसेप्ट को बहुत डिटेल में डिस्कस करते हैं, लेकिन आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं इसकी ज़्यादा डिटेल और ज़्यादा एडिटोरियल्स वगैरह भी हमारे पास नहीं आए हैं, क्योंकि कल ही एक आइडिया जो है, अ, प्राइम मिनिस्टर ने एक्सप्रेस किया है। दो ये आइडिया पहले भी कुछ ऑर्गेनाइजेशंस ने एक्सप्रेस किया था, वो भी हम देखेंगे। लेकिन प्राइम मिनिस्टर के कल फिफ्टींथ अगस्त का जो उनका भाषण था उसके एक्सप्रेशन के बाद इस आइडिया को और ज़्यादा जो है एक तरह से स्पीड अप मिलेगा, स्पीड मिलेगा। और वैसे भी कोरोना वायरस के बैकड्रॉप में इसको काफ़ी ज़्यादा अब तेज़ी से सरकार फॉलो करेगी ऐसा माना जा रहा है। तो कंसेप्ट हमें डिस्कस करना है जो कल की प्राइम मिनिस्टर की स्पीच में था, that is your national digital health ID. Alright, national digital health ID, और ये national digital health mission के तहत इसको जो है, अ, पूरा किया जाएगा। तो क्या है ये national digital health ID, इसको आज हम इस लेक्चर में समझने की कोशिश करेंगे, जिसकी बात कल प्रधानमंत्री ने लाल किले से अपनी स्पीच में की थी। तो सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि ये नेशनल हेल्थ आईडी सिस्टम है क्या। अब नेशनल हेल्थ आईडी में क्या होगा, it will be like a repository, ठीक है, एक डिजिटल रिपोजिटरी होगी जहां पर एक व्यक्ति की सारी हेल्थ रिलेटेड इंफॉर्मेशन होगी। जैसे अगर आपने, अ, न्यूज़ को आप अगर रेगुलरली फॉलो करते हो तो आज से कुछ साल पहले 2015-16 के आसपास जो सरकार है वो एक डिजी लॉकर करके कंसेप्ट लेकर के आई थी। ये डिजी डिजी लॉकर का क्या कंसेप्ट था कि इस डिजी लॉकर में आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स, आप अपने सारे सर्टिफिकेट्स, आप अपने सारे जो गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जैसे कि ड्राइविंग लाइसेंस, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपकी गाड़ी का, वो आप इस डिजी लॉकर में जो है रख सकते हैं। और ये डिजी लॉकर को अब सरकार क्या कर रही है कि अगर आपको फिजिकल कॉपी डॉक्यूमेंट्स की कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास आपका मोबाइल होता है, आप उस मोबाइल में डिजी लॉकर के थ्रू अपना आईडी प्रूफ या अपने डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो शो कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी तरह से अब सरकार एक नेशनल हेल्थ रिपोजिटरी लेकर आने की बात कर रही है, जहां पर एक व्यक्ति से रिलेटेड उसकी सारी हेल्थ इंफॉर्मेशन जो है वो स्टोर की जाएगी, ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल एक बंदा है ए, इसने कभी अपने आप को पंजाब के किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में शो किया, लेकिन फिर इसका ट्रांसफर हो गया और ये चेन्नई चला गया, ठीक है। अब ये जो व्यक्ति है इसकी हेल्थ आईडी बनी हुई है और इसकी जितनी भी सारी हेल्थ इंफॉर्मेशन जो पंजाब में इसके चेकअप्स हुए थे वो सारे उस हेल्थ रिपोजिटरी में डले हुए हैं। तो जब वो चेन्नई के किसी भी डॉक्टर के पास जाएगा, चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल हो चाहे वो पब्लिक हॉस्पिटल हो, वो उस हेल्थ रिपोजिटरी से उसकी हेल्थ इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर लेंगे, जिससे पेशेंट को भी ईजी हो जाएगा और हेल्थ जो, अ, अटेंडेंट्स हैं उनके लिए भी काफ़ी प्रोसेस जो है ईजी हो जाएगा। अब इसका जो जिम्मा है, ये नेशनल हेल्थ आईडी और ये सब पेशेंट्स के लिए जो क्रिएट करना है, इसका जिम्मा दिया गया है national health authority को।
ठीक है। अब national health authority का यही कहना है कि जो भी पेशेंट्स चाहते हैं कि उनके हेल्थ रिकॉर्ड्स डिजिटली अवेलेबल हों, उनको एक हेल्थ आईडी जो है वो क्रिएट करनी पड़ेगी, ठीक है। अब जो ये हेल्थ आईडी होगी ये एक हेल्थ डाटा कंसेंट मैनेजर के साथ लिंक्ड होगी, जैसे कि आपका जो national digital health mission है उसको इसका डाटा कंसेंट मैनेजर बनाया जाएगा। पेशेंट का कंसेंट लिया जाएगा पहले कि क्या वो अलाउ करता है कि उसकी जितनी हेल्थ इंफॉर्मेशन है दैट कैन सीमलेसली फ्लो, ठीक है। अगर वो अलाउ करता है तो फिर उसको हेल्थ आईडी एक क्रिएट करके दे दी जाएगी और वो हेल्थ आईडी में उसका सारे का सारा डाटा जो है वो रहेगा। अब हेल्थ आईडी किस तरह से क्रिएट की जा सकती है? It can be created by using a person basic detail, mobile number, Aadhaar number, ठीक है। तो जन्म से लेकर के या फिर जब उसकी हेल्थ आईडी क्रिएट हुई उस समय से लेकर के फिर जितनी भी उसकी हेल्थ प्रोग्रेस होगी वो सारे के सारी उसकी इंफॉर्मेशन ऐड अप होती जाएगी। कहीं पर वो ब्लड टेस्ट कराने गया वो इंफॉर्मेशन ऐड हो जाएगी, शुगर टेस्ट कराने गया वो इंफॉर्मेशन ऐड हो जाएगी, यूराइन टेस्ट कराने गया वो इंफॉर्मेशन ऐड हो जाएगी। पूरे इंडिया में वो किसी भी हॉस्पिटल, चाहे वो पब्लिक हॉस्पिटल है, चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल है, चाहे वो कोई एक क्लिनिक है, अगर वो वहां पर जा रहा है और अपने आप का कोई चेकअप करा रहा है या अपनी कोई डिजीज डिस्कस कर रहा है, तो वो सारे का सारा इंफॉर्मेशन जो है हेल्थ प्लेटफॉर्म में, हेल्थ उस आईडी में आ जाएगा, ठीक है। और ये जो हेल्थ आईडी होगी ये हर व्यक्ति के लिए यूनिक होगी, ठीक है, ये हर व्यक्ति के लिए यूनिक होगी और बंदे के पास चॉइस होगी, उस व्यक्ति के पास चॉइस होगी कि वो लिंक करना चाहता है अपने हेल्थ रिकॉर्ड्स को आईडी के साथ या नहीं करना चाहता है। अभी ये वॉलेंट्री बेसिस पर ही सारा प्रोसेस जो है, प्रधानमंत्री ने कहा है कि अभी इस प्रोसेस को एक मिशन बेसिस पे, एक टेस्टिंग बेसिस पे यूनियन टेरिटरीज में लॉन्च इसी वजह से किया जाएगा। अब क्या ये आइडिया जो कल प्रधानमंत्री ने एक्सप्रेस किया है, तो क्या ये आइडिया पहली बार प्रधानमंत्री से निकल के आया है? क्या ये कल की जो स्पीच थी उसमें ये एक ओरिजिनल आइडिया था? तो ऐसा नहीं है। आपकी national health policy 2017 ने पहले ये कहा था कि भैया हमें एक डिजिटल हेल्थ टेक्नोलॉजी इकोसिस्टम बनाना है, ठीक है, ताकि हम एक इंटीग्रेटेड हेल्थ इंफॉर्मेशन सिस्टम बना सकें कि पूरे कंट्री में जितने सिटीजन्स हैं, जितने लोग हिंदुस्तान में रह रहे हैं, उनका एक इंटीग्रेटेड हेल्थ इंफॉर्मेशन सिस्टम बना सकें, ताकि हमें आइडिया लग सके डिफरेंट डिजीजेस के बारे में, वेरियस हेल्थ इश्यूज के बारे में कंट्री के जो लोग हैं, और ताकि एक्सेसिबिलिटी जो है वो भी जनता की आसान हो जाए, ठीक है। इससे एफिशिएंसी भी आएगी, ट्रांसपेरेंसी भी आएगी और सिटीजन्स का एक्सपीरियंस भी इंप्रूव होगा अगर वो अपने आप को पब्लिक और प्राइवेट हेल्थ केयर से लिंक करेंगे तो, ठीक है, क्योंकि सब कुछ लिंकेज हो जाएगा। अब उनको बार बार बताने की, समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगी किसी नए डॉक्टर के पास जाने के बाद कि मुझे पहले ऐसे होता था, फिर मुझे ऐसे हुआ, उन डॉक्टर साहब ने मुझे ये दवाई दी, इन डॉक्टर साहब ने मुझे वो दवाई दी। ऐसा कुछ भी नहीं करना होगा। एक हेल्थ आईडी डॉक्टर जिसके पास भी वो जाएंगे वो उस हेल्थ आईडी को एक्सेस करेगा, वो खोलेगा, वो उनकी सारी हिस्ट्री फटाफट से वहां से देख लेगा और अकॉर्डिंगली काम सारा जो है फटाफट हो जाएगा, ठीक है।
उसके बाद जब नेशनल हेल्थ पॉलिसी ने इस आइडिया को निकाला, उसके बाद Niti aayog ने कहा कि चलो भैया इसके ऊपर डिस्कशन करते हैं, थोड़ी चर्चा करते हैं, Niti aayog का जो काम है। तो Niti aayog ने कहा कि भैया एक हम कंसल्टेशन प्रोसेस शुरू करते हैं कि how to make digitalisation a backbone for Indian health system. National health stack के नाम से इन्होंने एक ये कंसल्टेशन प्रोसेस शुरू किया और कंसल्टेशन के बाद Niti aayog ने भी ये प्रपोज किया कि एक Digital Health ID बनाई जाए। और ये Digital Health ID बेसिकली किस चीज़ में हेल्प करेगी, एक तो ये जो मेडिकल एरर्स हैं उनको प्रिवेंट करेगी, ठीक है, और क्वालिटी ऑफ केयर जो है वो जनता के लिए इंप्रूव यहाँ पर करेगी। ये सारा जो सारा आप समझ रहे हो ना, ये मेंस के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आने वाले समय में इसमें हिंदू के अंदर, इंडियन एक्सप्रेस के अंदर या डिबेट्स के अंदर बहुत सारी डिबेट्स चलने वाली हैं, वो भी हम ट्रैक करेंगे, ठीक है, कि क्या इसके बेनिफिट्स हैं, क्या इसके लॉसेज हैं। लॉस तो अभी आपको एक बता देते हैं, एक नेगेटिव इफेक्ट इसका हम दिखा देते हैं, ठीक है। पहले ये जान लेते हैं कि अब ये नेशनल हेल्थ आईडी का जो है इसमें इंटरेक्शन कौन से कौन से जो स्टेक होल्डर्स हैं वो इसका पार्ट बनेंगे। तो अगर आप देखें इसमें वेरियस स्टेक होल्डर्स आएंगे। सबसे पहले तो आपके हॉस्पिटल्स आ गए, आपके लैब्स आ गए जहां पर टेस्टिंग होती है, इंश्योरेंस कंपनीज आ जाएंगी, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी, आप इंश्योरेंस कराते हो तो इंश्योरेंस कंपनी भी आपका सारा रिकॉर्ड लेती है, ठीक है। इंश्योरेंस कंपनी ये देखती है कि आपको कोई डिजीज है, कोई प्रॉब्लम है या नहीं है, उसके बाद आपका इंश्योरेंस करती है। तो अब इंश्योरेंस कंपनीज के लिए भी ईजी हो जाएगा, ठीक है, कि वो आपका फटाफट से इंश्योरेंस प्रोसेस जो आपका स्पीड अप हो जाएगा, उनको ज़्यादा आपकी टेस्टिंग नहीं करानी पड़ेगी। अभी जनरली क्या होता है, जो प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनी से अगर आप इंश्योरेंस कराने जाते हो तो वो आपको कहते हैं आप पहले मेडिकल टेस्ट करा कर दो, फिर आपका वो मेडिकल टेस्ट के ऊपर खर्चा होता है, ठीक है, या फिर वो आपसे चार्ज लेते हैं इंश्योरेंस कंपनी वाले। तो अब उनको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी क्योंकि आपको बार बार टेस्ट कराने की ज़रूरत ही नहीं है। आपने रिसेंटली अगर कहीं पर टेस्ट कराया, आपकी हेल्थ आईडी में सारी इन्फॉर्मेशन स्टोर्ड है and they can easily access it from there, ठीक है। ऑनलाइन जितनी भी फार्मेसीज हैं उनको भी इसमें जो है भागीदारी दी जाएगी कि कहाँ क्या किस तरह की मेडिसिन जो है वो ऑर्डर की गई है, ठीक है। टेली मेडिसिन फर्म्स हैं जो, ये सब जो है इसमें पार्टिसिपेट जो है करेंगे, ठीक है। लेकिन स्ट्रैटेजी ओवरव्यू डॉक्यूमेंट में जो अभी इनिशियल स्ट्रैटेजी डॉक्यूमेंट है इसमें सीधा सीधा ये कहा गया है कि Digital Health ID का ऑप्शन सबके लिए है, लेकिन अगर कोई नहीं चाहता इस ऐसी हेल्थ आईडी को बनवाना तो भी आप उसको ट्रीटमेंट डिसअलाउ नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि कोई पंजाब से आदमी आया चेन्नई के हॉस्पिटल में चला गया, अभी जो हमने पीछे एग्जांपल दिया, तो चेन्नई के हॉस्पिटल वाले कहें कि भैया तू पहले वहाँ इलाज कराता था, तेरी हेल्थ आईडी नहीं है, तेरा रिकॉर्ड नहीं है, हम तेरा इलाज नहीं करेंगे। ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि ये एक वॉलेंट्री चीज़ है, ये परमानेंट नहीं है, ठीक है। चलिए, अब क्या ये दुनिया में कभी हुआ है पहले, कभी किसी कंट्री ने ऐसा करने की कोशिश की है या हिंदुस्तान हमारा पहला है? तो ऐसा पहले हो चुका है। 2005 में यूके की जो नेशनल हेल्थ सर्विस है उन्होंने भी एक इस तरह का प्रोसेस जो है स्टार्ट किया था कि एक इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ रिकॉर्ड सिस्टम को वो बिल्ड करें, और गोल उनका ये था कि सेंट्रलाइज्ड इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ रिकॉर्ड बना देंगे हम 2010 तक, यानी कि 5 साल में। और इसीलिए काफ़ी हॉस्पिटल्स जो हैं उन्होंने भी इलेक्ट्रॉनिक पेशेंट रिकॉर्ड जो है वो मेंटेन करने शुरू किए। लेकिन जैसे ये प्रोसेस आगे बढ़ा तो ये देखने को मिला कि जो ये हेल्थ हॉस्पिटल्स थे इन्होंने national health care information exchange हुआ ही नहीं, ठीक है, nationally health care information exchange हुआ ही नहीं। हॉस्पिटल्स ने डाटा कलेक्ट करना शुरू कर दिया पर उसको शेयर नहीं किया। अब ये प्रोग्राम को अल्टीमेटली यूके गवर्नमेंट को डिसमेंटल करना पड़ा और काफी क्योंकि एक्सपेंसिव ये प्रोग्राम था, यहाँ पर कुछ 12 बिलियन यूरोस जो हैं वो यूके सरकार के खर्च हो गए थे, यूके के टैक्स पेयर्स के खर्च हो गए थे, and it is considered as one of the most expensive health care IT failures. Failure क्यों हुआ? एनालिसिस्ट का ये कहना है कि प्रोजेक्ट जो है ये फेल इसीलिए हुआ क्योंकि एक तो देखो स्पेसिफिकेशंस चेंज हुए जा रहे थे कंटिन्यूअसली, टेक्निकल चैलेंजेस बहुत ज़्यादा थे। आप सच सोचिए यूके जैसी कंट्री जहां पर पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा नहीं है और वो कंट्री एरिया वाइज भी काफ़ी छोटी है, वहां पर अगर टेक्निकल चैलेंजेस आ रहे थे तो इंडिया को कितने ज़्यादा टेक्निकल चैलेंजेस इस चीज़ के लिए फेल करने, फेस करने पड़ेंगे। Challenge, clashes with the suppliers, जो इंफॉर्मेशन सप्लाई करने वाले लोग थे वहां पर क्लैश आ गया क्योंकि काफी जो कंपनीज थी उसमें प्राइवेसी कंसर्न आ रहा था कि we are not going to share information with you, कि ये हमारे साथ जो जुड़े हुए लोग हैं, हमारे जो कस्टमर्स हैं, चाहे वो हॉस्पिटल्स हैं चाहे वो इंश्योरेंस कंपनीज हैं, हम उनकी प्राइवेसी के साथ हिंडर नहीं कर सकते। तो डाटा शेयरिंग में बहुत ज्यादा क्लैशेस आ रहे थे एंड अल्टीमेटली इस प्रोजेक्ट को बंद कर दिया गया पूरा होने से पहले ही। तो it was a failure and that to a huge with a huge economic cost. Alright, तो अब इंडिया में हमें देखना है कि इसके क्या बेनिफिट्स हैं, क्या लॉसेज हैं, ठीक है। बेनिफिट्स जैसे कि हमने शुरू में देखा, ईज ऑफ एक्सेस हो जाएगा, ठीक है, एक आपके पास इंफॉर्मेशन रहेगी। अब जैसे पेंडेमिक्स फैलते हैं, ठीक है, तो पेंडेमिक कहाँ से शुरू हुआ आप उसको ट्रैक कर सकते हो प्रॉपरली अगर आपके पास एक प्रॉपर हेल्थ इंफॉर्मेशन सिस्टम बना हुआ है जो डिजिटल हेल्थ इंफॉर्मेशन सिस्टम है, आप अपने लोगों की हेल्थ को और ज्यादा अच्छे से मेंटेन कर सकते हो। आप रीजन वाइज एनालिसिस कर सकते हो कि इस रीजन में इतने लोगों को ये प्रॉब्लम है। अभी आप बड़े-बड़े सर्वेस करते हो और वो भी सर्वेज इतने ज्यादा सक्सेसफुल नहीं होते, यहां पर आपके पास ऑथेंटिक डाटा आ जाएगा, ठीक है। बाकी इसके बेनिफिट्स और नुकसान हम तब देखेंगे, अभी हमारे पास एडिटोरियल्स की बाढ़ लग जाएगी इस टॉपिक के ऊपर, आप देखना एडिटोरियल्स आने दो और फिर उसके बाद इसके उसको अच्छे से एनालाइज करके डिबेट्स आने दो, फिर हम आपके साथ इस टॉपिक को एक बार दोबारा से एनालिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। अभी इस लेक्चर के लिए इतना ही। आई होप आपको मजा आया हो, और अगर मजा आया हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर पहली बार आप चैनल के साथ जुड़े हैं। अभी के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।